आगे बढ़ें उससे पहले एक ज़रूरी सूचना। StudyIQ IAS Hindi की टीम लेकर आई है दिवाली की सबसे बड़ी सेल। UPSC के फाउंडेशन P2I batch 3 में एडमिशन लेने के लिए ये एक बेहद अच्छा मौका है। इस कोर्स में डिस्काउंट हासिल करने के लिए आपको अमृत लाइव कोड का यूज़ करना होगा। कोड के इस्तेमाल से आप यह कोर्स मात्र बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में हासिल कर सकेंगे। कोड 16 नवंबर 2023 तक वैलिड होगा। इस बैच की शुरुआत इंग्लिश में 15 नवंबर से, इंग्लिश में 17 नवंबर से और हिंदी में 10 नवंबर से हो रही है।
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bore और आज मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूँ फ्री हैंड mapping की एक और क्लास। इस क्लास में बेसिकली हम क्या देखने वाले हैं तो शायद आप सभी ने थंबनेल में भी देख लिया होगा और मेरे पीछे मैप के द्वारा भी आपको समझ में आ रहा होगा कि आज की इस क्लास में बेसिकली हम डिस्कस करने वाले हैं कि वो कौन-कौन से डायमेंशंस हैं, वो कौन-कौन से पहलू हैं जो आपको tropic of cancer, tropic of Capricorn अर्थात कर्क रेखा, मकर रेखा तथा भूमध्य रेखा के सापेक्ष पता होने चाहिए। मैं जानता हूं और इस चीज़ को बेहतर तरीके से हम फील भी कर पाते हैं कि ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको सामान्यतः स्टूडेंट नहीं देखा करता या फिर वो ये समझता है कि UPSC में इस प्रकार के प्रश्न नहीं पूछे जाते। मैं आपको स्पष्ट कर दूं, UPSC में इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो बहुत ज़्यादा तथ्यात्मक नहीं होते लेकिन लॉजिकल होते हैं। क्लियर? तो इस चीज़ को समझिए कि वाटर ड्रॉप इफेक्ट में पढ़ना क्या होता है, यानी कि एक सब्जेक्ट पर अगर UPSC ने प्रश्न पूछा तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि वो प्रश्न जो है वो दोबारा पूछा जाए। पर यह चीज बहुत बेहतर तरीके से याद रखें कि UPSC ने अगर कोई प्रश्न पूछा है तो इसका मतलब है कि वो टॉपिक रिपीट जरूर कर सकती है। तो हम आज इस क्लास में वो सारे mapping के डायमेंशन जो आपके लिए बेसिकली इंपॉर्टेंट होने वाले हैं UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे। अब यहां ध्यान से सुनिए, अगर मैं कुछ क्वेश्चंस को आपके समक्ष कोट करूं तो UPSC का एक मैंने जो है एक वीडियो भी डेडिकेटेड हमने जो है वो डिस्कस करा था स्ट्रेटेजी वीडियो में, जहां मैंने समझाया था कि UPSC के प्रश्नों को थोड़ा सा आप समय दें, आप उनके साथ टाइम स्पेंड करें, रीड करें और समझने का प्रयास करें कि प्रश्न है किस तरीके के। तो अगर मैं आपको समझाऊं तो आप पाएंगे UPSC के जो प्रश्न हैं उसमें एक एल्गोरिदम दिखता है, फाइन, जहां पर वो अगर चार स्टेटमेंट लिखता है तो समझिए इस चीज को कि चार स्टेटमेंट में से एक स्टेटमेंट जो है वो सामान्यतः यह कहेगा कि एक्स नाम का, मान लीजिए मैं आपको इसी टॉपिक से रिलेटेड एक प्रश्न जो है वो कोट करता हूं कि न्यूजीलैंड जो है वो वास्तविकता में पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में आने वाला वह देश है जो मकर रेखा के पूरी तरह से नीचे है। आपने शायद जो है नोटिस करा होगा कि ऑस्ट्रेलिया से मकर रेखा गुजरती है तो बाय डिफॉल्ट जो न्यूजीलैंड है वो मकर रेखा के नीचे आएगा। अब दूसरा स्टेटमेंट वो कोट करेगा कि जो मकर रेखा है ये न्यूजीलैंड से नहीं गुजरती है और न्यूजीलैंड पूरी तरह से जो है वो आ, मकर रेखा के नीचे आने वाले देशों में आता है। ये पहला स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट आएगा कि जो मकर रेखा है ये एक द्वीप है जिसका नाम है कोकोस, जिसका नाम है कुक द्वीप, ये उससे गुजरती है। आप कहेंगे ठीक है, हो सकता है। फिर वो नीचे एक स्टेटमेंट लिखेगा कि जो कुक द्वीप है वो कुक आइलैंड्स है, कुक कहा जाता है, सी डबल ओ के, कुक, जो कुक आइलैंड्स है ये पार्ट है न्यूजीलैंड का। अब देखिए तीन स्टेटमेंट है, न्यूजीलैंड पूरी तरह से नीचे है, मकर रेखा गुजर रही है कुक द्वीप से, और कुक द्वीप जो है वो न्यूजीलैंड का पार्ट है। अब आपके दिमाग में ये डेफिनेटली क्लियर है कि इन तीनों में से कोई एक ही सही, ए, कोई दो ही सही है, एक तो परफेक्टली गलत है, या तो कुक द्वीप पार्ट नहीं है या तो कुक द्वीप से गुजरती नहीं है। आप समझिए इस चीज को, ये तीनों ही स्टेटमेंट राइट है। और यही मैं आपको समझाना चाह रहा था कि UPSC जब प्रश्न बनाती है ट्रिकी मैनर में, तो प्रश्न यही होता है और तरीका यही होता है कि वो तीन तथ्य देगी, तीनों में से दो तथ्य एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे होंगे, उनमें विरोधाभास होगा और शॉकिंगली फिर वो सारे ही राइट हो जाते हैं। फाइन, क्योंकि वहां लॉजिक्स वर्क करते हैं और यही लॉजिक डेवलप करने के लिए हमें माइन्यूट टॉपिक्स को पिक करना होगा। यही वो कारण है कि मैं कुछ ऐसे टॉपिक्स जिनको सामान्यतः बच्चा नहीं पढ़ता, स्टूडेंट नहीं देखते, उन टॉपिक्स पर हम डिस्कशन लाने का प्रयास कर रहे हैं। फाइन, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है इस वीडियो को जरूर शेयर करेंगे ताकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन जो है वो स्टूडेंट्स तक पहुंचे। इस चीज को समझिएगा कि इस प्रकार का जो कंटेंट है वो बहुत ज्यादा इंटरेक्टिव नहीं हो पाता, कई बार बच्चों के लिए बहुत ज्यादा एंटरटेनिंग नहीं हो पाता, इस कारण जो है सामान्यतः इनकी रीच थोड़ी कम होती है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप सभी जो है इसे एक बार शेयर जरूर करेंगे। और चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस पूरे डिस्कशन को। बिफोर I start, याद रखें कि अगर इसी मैनर में आप अपनी पूरी UPSC की जर्नी को प्ले करना चाहते हैं और इसी मैनर में आप पूरे UPSC के सिलेबस को कवर करना चाहते हैं इसी डिटेलिंग के साथ, तो आप सभी के पास एक बहुत बेहतर अपॉर्चुनिटी है। जो StudyIQ है इसके फाउंडेशन बैचेस में थर्ड बैच जो है वो लॉन्च होने वाला है। टेंथ ऑफ नवंबर इसकी डेट है। याद रखिए कि आप इस कोर्स को जो है वो प्रिवेल कर पाएंगे इस मेंशन्ड जो कॉस्ट है उस पर। याद रखिएगा ये कॉस्ट आपको तभी मिलेगी जब आप फैकल्टी कोड का यूज करेंगे। फैकल्टी कोड में ये मेरा कोड है, अगर आपको ठीक लगता है तो आप जो है इस कोड के माध्यम से आप इस कोर्स को इस कॉस्ट पर प्रिवेल कर सकते हैं। ये कॉस्ट 22,999 है, ए के लाइव मेरा कोड है। पहली चीज। दूसरी चीज, अब सुनिएगा, ये मेरी एडवाइस है आप सभी को कि अगर आप एक जेन्युइन एस्पिरेंट हैं और जल्दी और लेस एफर्ट में, याद रखिए टाइमली एंड लेस एफर्ट में एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं, तो this is a golden opportunity. इसमें आपको जो है लाइव क्लासेस मिलेंगी, रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आपके पास अवेलेबल होंगी वही क्लासेस। क्लास में आप लाइव क्लास में जो है वो आप डाउट पूछ सकते हैं, चाहे वो डाउट जो है वो मैसेज करके हो, ऑडियो हो, वीडियो हो, लाइव अपने टीचर से इंटरेक्ट कर पाएंगे। You will feel like a teacher आपके सामने ही है।
इसके साथ ही अगर आप चाहें तो आपको जो है वो प्री के एग्जैक्ट प्ले, और ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, मैं स्पष्ट कर दूं, इसके लिए आपको कोई भी फर्दर कॉस्ट पे करने की आवश्यकता नहीं होगी, जहां पर आपको प्री के एग्जैक्ट प्रायर जो है एक क्रैश कोर्स के फॉर्म में एसआईपी प्रोग्राम प्रोवाइड करा जाएगा। अगर मैं आपको इस प्रकार से समझाऊं तो याद रखिए कि इस तरीके से आप पाएंगे कि ये आपकी क्लासेस चल रही होंगी, ये आपकी नॉर्मल क्लासेस है, ये आपकी नॉर्मल क्लासेस होंगी। साथ ही प्री के एग्जैक्ट प्रायर, मान लेते हैं यहां पर प्री है तो इसके एग्जैक्ट प्रायर जो है आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी पैरेलल क्लासेस के साथ, मतलब जो क्लासेस चल रही होंगी उसके साथ एडिशनल क्लासेस स्टार्ट होंगी, जिसे कहा जाता है एसआईपी। याद रखिए एसआईपी का मतलब है सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम। इसमें जो है आपके वो सारे टॉपिक्स, वो सारे विषयों को कवर करा जाएगा जो विषय आपके UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में आने वाले हैं, यानी कि सारा सिलेबस एक बार आपके आंखों के सामने से पूरी तरह से गुजरना ये तय है। अतः आपको बिल्कुल डरने की आवश्यकता नहीं है, आप इजीली जो है वो एग्जाम क्रैक कर पाएंगे। साथ ही याद रखें कि इस पूरी जर्नी में आपको जो है वो एक क्लासेस मिलेंगी which is called as CAP, fine. याद रखें करंट अफेयर प्रोग्राम, यहां आपको डेली का एक वीडियो करंट अफेयर का मिलेगा विच इज कंपाइलेशन. मैं एग्जैक्टली बताता हूं, जो टीचर्स होते हैं, जो क्लासेस ले रहे होते हैं, हम उन्हें देखते हैं कि वो लगातार जो है वो डेली तीन पेपर्स को, चार पेपर्स को कवर करते हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो टाइम्स ऑफ इंडिया हो या एक्सप्रेस हो। इन सारे पेपर्स को कवर करके आप सोचिए, आप स्वयं जो है वो एक पेपर भी शायद पूरी तरह से ना पढ़ पाए, यहां पर एक्सपर्ट व्यक्ति तीन से चार पेपर को कवर करके डेली आप तक एक करंट अफेयर का वीडियो जो है वो लेकर आता है, जो कि सार होता है, जीस्ट होता है सारे करंट अफेयर का। तो आपको एक करंट अफेयर प्रोग्राम मिलेगा। इसके साथ ही याद रखें कि अगर आपका प्री क्वालिफाई हो जाता है, जो कि होगा ही, पर बाई चांस अगर आपका प्री क्वालिफाई नहीं होता, आपकी classes will continue same as prior. But अगर आपका क्वालिफाई होता है, जो हम उम्मीद करेंगे हो ही, तो आप एमआरपी प्रोग्राम में, एमआरपी का प्रोग्राम मतलब है मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम, इसके तहत, और इसका भी कोई कॉस्ट नहीं पे करना, मैं स्पष्ट कर दूं। याद रखें StudyIQ अपने खर्चे पर आपको जो है अपने स्थान पर बुलाएगा और यहां आपकी तैयारी जो है कंप्लीट फुल फ्लेज मैनर में कराएगा। और हम ये उम्मीद करते हैं कि जो स्टूडेंट होगा वो इसके पश्चात जो है वो इंटरव्यू में जाएगा, जहां उसे इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम के तहत, मैं स्पष्ट कर दूं इसका भी कोई कॉस्ट नहीं है, आपको जो है इंटरव्यू की तैयारी कराई जाएगी। अब ये सारा कुछ के साथ आप इस चीज को समझिएगा, इन सब के साथ आपको जो है वो प्रोवाइड करा जाएगा मेंटरशिप। आप यहां समझिए इसका एक बहुत बड़ा रोल है और ये एक गेम चेंजिंग थिंग है। छोटी-छोटी जो बारीक प्रॉब्लम्स आती हैं स्टडी के दौरान, चाहे फिर वो टाइम टेबल बनाने में समस्या हो, चाहे वो आपके स्टडी में मोटिवेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, या फिर सब्जेक्ट मैटर का कोई डाउट हो जो आप क्लास में नहीं पूछ पाए, रिकॉर्डेड क्लास के दौरान देखते समय आपको आया, अब वो जो डाउट है वो पांच क्लास पहले का है और टीचर से अभी जो है वो पूछा नहीं जा सकता है किसी कारणवश। समझिए आपने उसको रिवाइज करा, वो सब्जेक्ट कंप्लीट हो चुका है, बट डाउट आपको दो महीने बाद आया, अब आप कैसे उसे क्लियर करेंगे? याद रखें कि ये जो मेंटोर है ये गेम चेंजिंग थिंग है हर एक स्टूडेंट को। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको अलॉट नहीं होगा, ईच एंड एवरी स्टूडेंट को एक मेंटोर अलॉट होगा ही, और ये जो मेंटर है ये आपके डाउट्स को क्लियर करेगा। याद रखें कि ये मेंटोर आपके पूरी जर्नी को कई स्टेप अहेड ले जा सकता है, आपका बेस्ट यूटिलाइजेशन आपकी सक्सेस को जो है इंश्योर करेगा। इस सब का टोटलिटी में जो कॉस्ट मैंने आपको बताया वो है, ये याद रखिए अपनी शिक्षा में खर्च करा हुआ पैसा आपको 1000 टाइम्स रिटर्न देगा। कभी भी अपनी आर्थिक स्थिति को अपनी सक्सेस के रास्ते में आने ना दें। अगर आप चाहें तो याद रखें कि आप डेफिनेटली जिस दिन आप चाह लेंगे उस दिन इस कोर्स का पार्ट बन जाएंगे। मैं स्पष्ट कहता हूं, याद रखिएगा कि आपकी प्राथमिकताओं में आपकी शिक्षा होनी चाहिए, कॉस्ट कभी बड़ा या छोटा नहीं होगा। मैं स्पष्ट कर दूं कि आपकी प्राथमिकता अगर आपकी शिक्षा होगी तो डेफिनेटली आप जो है वो इन कोर्सेस में आएंगे, बिकॉज मैं ये पर्सनली बिलीव करता हूं और ये मुझे पूरा विश्वास है कि जो क्वालिटी, जो कंटेंट और जो डेडिकेशन आपको इस बैचेस में मिलने वाला है इस कॉस्ट पर, आई डोंट थिंक कि आपको किसी और स्थान में मिलेगा। This is my personal opinion. Try to understand कि ये जो चांस है, अगर आप आने वाले वर्षों में अगर आप 24 का दे रहे हैं तो भाई फिर तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि टाइम समय के साथ बहुत कम होता जा रहा है। और अगर आप अपकमिंग ईयर्स में देने वाले हैं तो आपके पास वैलिडिटीज का भी ऑप्शन है, आप अलग-अलग वैलिडिटी में इसे प्रिवेल कर पाएंगे। और याद रखिए कि ये गेम चेंजिंग प्रूफ होगा, इसे अपने माइंड पर सेट कर लें, ये सब कुछ आपके पास होगा। मैं मानकर चलता हूं वो सारे एस्पिरेंट जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं, मैं उन्हें इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए अब हम जो है वो स्टार्ट करते हैं बेसिकली हमारी जर्नी को। आज की इस क्लास में हम क्या देखने वाले हैं भाई, तो याद रखिए हम tropic of Cancer, Capricorn और इनके बारे में जानकारी लेंगे। सबसे पहले सुनिएगा और ध्यान से समझिएगा। याद रखें कि अगर मैं आपसे कहूं कि भाई ये है हमारी पृथ्वी, तो पृथ्वी को दो पार्ट में डिवाइड करता है एक रेखा विच इज कॉल्ड एज भूमध्य रेखा। ध्यान से समझिएगा, दिस इज कॉल्ड भूमध्य रेखा। और याद रखिए ये भूमध्य रेखा है, ये पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। अब इसके साथ ही ध्यान दें, एक पार्ट आपको इसके ऊपर दिखाई देगा, एक लाइन, एक लाइन इसके नीचे दिखाई देगी। ऊपर वाले को कहा जाता है कर्क रेखा और नीचे वाले को कहा जाता है मकर रेखा। समझिएगा इस चीज को कि जो कर्क है या फिर आप कह लीजिए कैंसर है, tropic of Cancer, and the other one is called as Capricorn. तो tropic of Cancer और Tropic of Capricorn, इन रेखाओं के बारे में हमें देखना है। और ये कौन सी रेखाएं हैं? ये 23 and half northern and 23 and half southern, ये लाइंस है, अक्षांश हैं। अब यहां समझिए इस चीज को कि ये जो लाइंस हैं इनसे रिलेटेड अलग-अलग डायमेंशन UPSC में पूछे जाते हैं। जैसे अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो याद रखें कि जो कर्क रेखा है ये लगभग लगभग 17 देशों से गुजरती है। फाइन, मैंने लिख भी रखा है, सो डोंट वरी। ये 17 नेशंस से जो है वो पास होती है। इसके अलावा ये जो है वो 3 महाद्वीपों से गुजरती है। इसमें आता है बेसिकली जो उत्तरी अमेरिका है, यूरोप है और एशिया है। फाइन, और साथ ही ये 6 मेन वाटर बॉडीज से गुजरती है। यहां 3 तो महासागर हैं, लेकिन 3 कौन से वो क्षेत्र हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, हम इसे देखेंगे। साथ ही याद रखें कि अब ये पूरा डिस्कशन एक एक लाइन के लिए तो मैं डिटेल में करने ही वाला हूं। अब इस चीज को थोड़ा सा आप दूसरे एंगल से भी समझिए। याद रखें कि जो पृथ्वी है इसके लिए एक डायमेंशन समझिएगा। जो उत्तरी गोलार्ध आप देखते हैं, ओके, ये जो आप उत्तरी गोलार्ध देखते हैं, उत्तरी गोलार्ध में जो स्थल राशि है यानी कि जो महाद्वीपीय क्षेत्र है ये ज्यादा है, महाद्वीपीय क्षेत्र जो है ये ज्यादा है तथा महासागर कम है, महासागर कम है। ये क्या दिखाता है? ये यह दिखाता है कि स्थलखंडों का उत्तर की ओर जो है वो विस्थापन हुआ था। क्लियर? अब दूसरी चीज याद रखें, जो दक्षिणी गोलार्ध है, दक्षिणी गोलार्ध में आपको जो है वो महासागरों का, महासागरों का इनका विकास ज्यादा दिखाई देगा, आपको महाद्वीपीय क्षेत्र कम दिखाई देगा। ये कुछ लॉजिक्स हैं, इन्हें अपने दिमाग पर बैठा लीजिए, बहुत सारी चीजें बाय डिफॉल्ट सॉल्व हो जाएंगी। क्लियर? एक और कंसेप्ट याद रखिएगा, ओवरसीज टेरिटरी। इसका मतलब है एक देश एक स्थान पर है और उसके जो क्षेत्र हैं वो दूसरे स्थान पर भी देखने को मिलते हैं। अब इन पर आधारित अलग-अलग डायमेंशंस को हम देखने का प्रयास करेंगे। क्लियर? तो देखिए, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कर्क रेखा से। याद रखिएगा कि जो कर्क रेखा है इसके लिए मैंने कुछ डायमेंशन कुछ इस प्रकार से हम इसे यहां पर देख भी पाएंगे, ध्यान से देखें। और मैं स्केल लेकर जो है वो डायग्राम प्लॉट नहीं कर रहा हूं, यानी कि अभी इस लाइन पर ज्यादा फोकस मत करिएगा, हम आगे इसको जो है वो देखेंगे तब उसके तथ्यात्मक डेटा को याद करने का प्रयास करें। अगर मैं आपसे कहूं तो कर्क रेखा जो है कुछ इस प्रकार से भारत के मध्य से होकर गुजरती है। थोड़ा सा अगर हम इसे ऊपर की साइड बनाएं तो इस तरीके से जो है आपको गुजरती हुई दिखाई देगी और यहां से आगे बढ़ते हुए निकलती है। क्लियर? बहुत ज्यादा फैक्चुअल इंफॉर्मेशन पर नहीं, कंसेप्चुअल इंफॉर्मेशन पर फोकस करें तो आप पाएंगे कि सबसे पहले कर्क रेखा जैसा मैंने आपको बताया, याद रखिएगा कि ये जो है ये तीन महाद्वीपों से, सत्रह देशों से और छह वाटर बॉडी से गुजरती है। इनमें तीन जो महाद्वीप हैं, उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका और एशिया, इन पार्ट में आपको देखने को मिलेगा। साथ ही उत्तरी अमेरिका में याद रखिए जो बहामास है। अब एक एक के लिए ना मैं आपको कुछ चीजें स्पष्ट करूंगा, उसे समझिएगा। एक है बहामास, याद रखें बहामास आर्किपिएलागोस है, मतलब ये एक फेस्टून है, या फिर आप कह लीजिए आर्क ऑफ आइलैंड है, या आप कह लीजिए चापाकार द्वीप समूह है। ये किसका पार्ट है? याद रखें ये कैरेबियन द्वीप का पार्ट है, ये कैरेबियन आइलैंड्स का पार्ट है, ये ग्रेटर एंटिलीज का पार्ट है। सब कुछ दिमाग पर रखिएगा, फाइन। सेकेंडली ये मेक्सिको से गुजरती है, डन। अब देखिए ये मेक्सिको से भी गुजरती है और मेक्सिको की खाड़ी से भी गुजरती है, ओके। इसके पश्चात अफ्रीका में याद रखिए इजिप्ट, इजिप्ट में एक झील है, झील का नाम क्या है तो आगे मैंने इसको मेंशन भी कर रखा है, इसे कहा गया है लेक नसेर या नसेर लेक, फाइन। ये इजिप्ट में आती है, मैंने आगे मेंशन भी करा, डोंट वरी। इसके अलावा Libya, Nigeria, no Niger, fine. यहां ध्यान दीजिए, ये मैंने लिखा हुआ है नाइजर, ये नाइजर से गुजरेगी, अल्जीरिया से गुजरेगी, माली से गुजरेगी, वेस्टर्न सहारा से गुजरेगी। और याद रखें कि वेस्टर्न सहारा के पश्चात एक और देश है जहां से गुजरती है, और कहीं ये कोई डिस्प्यूटेड एरिया तो नहीं, मैं आगे इसके बारे में आपसे डिस्कस करने वाला हूं इसी स्लाइड में, थोड़ा सा वेट करिएगा। इसके पश्चात याद रखें एशिया में ताइवान से, चाइना से, म्यांमार से, बांग्लादेश से, इसके अलावा इंडिया, ओमान, यूएई, माफ कीजिएगा ये यूएई है, तथा सऊदी अरेबिया से गुजरती है। अब यहां कुछ डायमेंशंस आपको पता होने चाहिए। यूएई का एक इंपॉर्टेंट प्लेस है अबू धाबी, फाइन, ये अबू धाबी से भी गुजरती है, मैंने इसे जो है स्लाइड में मेंशन कर रखा है। आप सभी इसको पीडीएफ के फॉर्म में मेरे टेलीग्राम चैनल से जो है इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। याद रखें टेलीग्राम चैनल अभिनव बोहरे ज्योग्राफी के नाम से मेरा चैनल है, आप इजीली उस स्थान से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है, ये आपको दिखाई देगा। इसके अलावा जैसा मैंने बताया गल्फ ऑफ मैक्सिको से गुजरती है, रेड सी से गुजरती है, और यहां ध्यान दीजिए ये ताइवान स्ट्रेट से भी गुजरती है। कारण क्या है, ये एक बैटल फील्ड टाइप का एरिया है, एक आयरन प्लेस है। यहां पर चाइना जो है डोमिनेट करना चाहता है किसके ऊपर, ताइवान के ऊपर, इसलिए स्ट्रेट ऑफ ताइवान याद रखिएगा, ताइवान संधि का क्षेत्र याद रखिएगा। साथ ही अटलांटिक ओशन अर्थात अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर से बाय डिफॉल्ट ये गुजरती है, हिंद महासागर से गुजरती है। अब ये आपको वाटर बॉडीज क्लियर है, देश क्लियर है। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट डायमेंशन याद रखें। कर्क रेखा के लिए सबसे पहली चीज तो tower of tropic of Capricorn, ये आपको कहां देखने को मिलता है, याद रखिए ये चाइना में है। फाइन, चाइना में किस स्थान पर है, तो गुआंगडोंग एक प्लेस है चाइना में, उस स्थान पर आपको tower of tropic of cancer दिखाई देगा।
इसी तरीके से याद रखिए कि जो कर्क रेखा है इसमें आपको एक डायमेंशन तो ये भाई जो मैंने बताया कि इजिप्ट में एक लेक है अफ्रीका में, वहां से ये गुजरती है, Nasser lake, N A S S E R है, ये याद रखिएगा। साथ ही ये यूएई के एक प्लेस से गुजरती है जिसे कहा जाता है अबू धाबी, काफी फेमस प्लेस है। ओमान की याद राजधानी याद रखिएगा कि ये है मैस्कट, आपको पता होना चाहिए कि ये मैस्कट से जो है ये गुजरती है। कौन सी रेखा? कर्क रेखा। इसी प्रकार से बांग्लादेश का Dhaka, which is a very famous place. Second is Chittagong, याद रखिए चटगांव एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है और चाइना और इंडिया के बीच में टसल का एरिया है। फाइन, तो ये string of pearl, string of flower, इन सभी से कनेक्टेड है। जियोपॉलिटिकल डायमेंशन है, विश्व के कुछ सबसे लंबे बीचों में से एक है। याद रखें कि ये बांग्लादेश के इस स्थान से गुजरती है। देखिए इस चीज को और समझिए कि ये कितने इंपॉर्टेंट प्लेसेस से गुजर रही है। फाइन, तो इंडिया में देखिए चटगांव वाला जो एरिया है विश्व का सबसे लंबा बीच है ये। फाइन, एक इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल एरिया है। साथ ही याद रखें कि इंडिया चाइना जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल यानी कि जो चाइना हमें घेरने का प्रयास करता है, ये उस डायमेंशन से भी कनेक्टेड है। तो जियोपॉलिटिकली इंपॉर्टेंट प्लेसेस से आती है, इसलिए आपको इसके बारे में चीजें पता होनी चाहिए। अब देखिए जो वेस्टर्न सहारा है, इस नाम से एक देश है बेसिकली कहां पर? अफ्रीका में। याद रखें कि मोरक्को सहारा, या ये जो है इसका पूरा नाम है सहाराइन Arab Democratic and Republic. Fine, ये एक देश है, ये दो देशों के बीच में, एक ये दो देश और एक सहारा, जहां से ये कैंसर लाइन गुजर रही है, कर्क रेखा गुजर रही है, वो क्षेत्र बेसिकली डिस्प्यूटेड एरिया है इन तीन देशों के बीच में। करेंटली ये जो है ये वेस्टर्न सहारा नामक देश का पार्ट है। क्लियर है? सत्रह देशों से गुजरी, तीन कॉन्टिनेंट से गुजरी, छह वाटर बॉडीज से गुजरी, छह वाटर बॉडीज में से तीन महासागर हैं, एक जो है वो मैक्सिको की खाड़ी है, एक रेड सी है। फाइन, इसे थोड़ा सा अपने दिमाग पर सेटल रखिएगा। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसी तरीके से आपको जो है वो मकर रेखा के बारे में कुछ जानकारी देते हैं। समझिए इस चीज को कि जो मकर रेखा है, इसके लिए सबसे पहली बात तो आप इस चीज को समझें कि मकर रेखा ना, जो मैंने आपको समझाया कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में आती है। अब काम की बात क्या है, सबसे पहले काम की, और वो चीज जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि विश्व के अधिकांश जो महाद्वीप आपको दिखाई देते हैं वो कहां दिखाई देते हैं? उत्तरी गोलार्ध पर, ठीक है। और जो बचे हुए हैं वो कनेक्टेड हैं, फाइन, मतलब ये जो है वो भूमध्य रेखा से मकर रेखा के बीच ही आ जाते हैं। ज्यादा ऐसे देश नहीं है जो मकर रेखा के बिल्कुल नीचे हों। अब यहां एक इंपॉर्टेंट डायमेंशन आप बेहतर तरीके से अपने दिमाग पर सेटल डाउन कर लीजिए। क्या है वो डायमेंशन? कि मकर रेखा जो है उसके नीचे कंप्लीटली आने वाले देश बहुत कम हैं। कितने हैं वो देश? तो याद रखें वो चार देश हैं।
चार नेशंस हैं। मैंने नाम लिख रखा है इसलिए ध्यान से सुनिएगा। याद रखें ये जो चार देश हैं इनमें से एक जो है वो न्यूजीलैंड है, ठीक है। अब समझिएगा ये जो न्यूजीलैंड है, याद रखें न्यूजीलैंड में आपको ध्यान रखना चाहिए कि एक वर्ड है जिसे कहा जाता है मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड, यानी कि न्यूजीलैंड में भी मोनार्की अर्थात जो राजा रानी वाला गेम है ये रहा है और है भी। फाइन। तो यहां याद रखें कि जो मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड है, यहां पे जो मोनार्क है, जो किंग है, उसके कुछ एरियाज हैं, ठीक। उनमें से एक इंडिपेंडेंट एरिया के फॉर्म में सारी पावर्स एक सोवरेन नेशन के फॉर्म में, संप्रभुता संपन्न, सर्व संप्रभुता से संपन्न जो वर्ड कहा जाता है, ये जो है ये कौन है? ये न्यूजीलैंड है, ठीक है। सोवरेन स्टेट का एग्जांपल है, जैसे इंडिया सोवरेन है वैसे ही न्यूजीलैंड भी सोवरेन है। अब ये समझिए इस चीज को कि जो जियालैंड है, ये सॉरी जो न्यूजीलैंड है, ये पूरी तरह से कहां आता है? मकर रेखा के नीचे आता है। लेकिन जो मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड है, इसका एक द्वीप है जिसे कहा जाता है कुक द्वीप। ये जो कुक द्वीप है, कुक आइलैंड या द्वीप है, समझिएगा ये द्वीप वास्तविकता में मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड का पार्ट है और इस, ये मकर रेखा के ऊपर आता है, ठीक है। अब ये जो मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड है उसका पार्ट और एक और द्वीप है, जाने की आवश्यकता नहीं है, ये न्यूजीलैंड इन्हें अपना एसोसिएटेड एरिया मानता है और मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड भी इसे जो है अटेस्ट करती है, ठीक है। तो मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड इसमें जो है एक सोवरेन एरिया जो पूरी तरह से जो है वो स्वतंत्र है। इसके अलावा दो अदर प्लेसेस हैं, उनमें से एक कुक है, ठीक। अब कुक के लिए याद रखें कि ये कर, मकर रेखा के ऊपर आता है, मोनार्की ऑफ न्यूजीलैंड से पूरी तरह से इंडिपेंडेंट है, लेकिन जो है कनेक्टेड इसे माना जाता है न्यूजीलैंड का देश, ठीक है। तो इन डायमेंशंस को अपने माइंड पर रखिए। चार ऐसे देश हैं, इसमें से न्यूजीलैंड एक देश है, फाइन। अब बाकी के तीन देश को कौन से हैं तो देखिए, एक है स्वाजीलैंड, ठीक। अब स्वाजीलैंड के लिए एक बात याद रखिएगा, ये स्विट्जरलैंड तो बिल्कुल नहीं है, ठीक, ये स्वाजीलैंड है। स्वाजीलैंड जो है वो दक्षिण अफ्रीका से पूरी तरह से घिरा हुआ है, यानी कि ऐसा लैंडलॉक नेशन है, ऐसा स्थलरुद्ध देश है जो पूरी तरह से एक ही देश के अंदर आता है, फाइन। तो ये स्वाजीलैंड आपको दिखाई देगा और ये जो है वो अफ्रीका का पार्ट है। इसके अलावा लिसोथो दिखाई देगा, इसके अलावा आपको जो है वो उरुग्वे दिखाई देगा। याद रखें, यूरुग्वे बोलें या उरुग्वे बोलें, ये आता है कहां पर? ये आता है बेसिकली साउथ अमेरिका में, ओके। ये लैटिन अमेरिकन नेशन है, फाइन।
इसकी राजधानी याद रखिएगा मॉन्टेवीडियो, और ये भी याद रखिएगा कि यहीं से जो है वो फुटबॉल का फर्स्ट वर्ल्ड कप यहीं पर ऑर्गेनाइज हुआ था, ठीक है। चलिए, तो एक ये फॉर्म हुआ। इसके अलावा ये 10 देशों से गुजरती है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा और इस चीज को नोट डाउन करेगा अपने माइंड में कि ये 10 देश कौन से हैं। एक तो हुआ चिले। चिले में याद रखना कि ये जो है चिले में जो एक मरुस्थलीय क्षेत्र है जिसे कहा जाता है आटाकामा का मरुस्थल, मैं यहाँ मेंशन भी कर दूं, याद रखिएगा ये आटाकामा का, आटाकामा डेजर्ट से गुजरता है। अब यहाँ आटाकामा मरुस्थल के लिए मैं बता चुका हूं कि आटाकामा मरुस्थल जो है दक्षिण अमेरिका में चिले में आता है। इसके समक्ष जो सागर है वहां पर हम्बोल्ट करंट है, जो ठंडी जलधारा है। इस ठंडी जलधारा के कारण हवा का जो है यानी कि वायु का डाउनवर्ड ड्रिफ्ट है। डाउनवर्ड ड्रिफ्ट का मतलब है अधोमुखी वायु का या पवन का प्रवाह है, जिस कारण अब मैंने आपको समझाया है पहले भी कि पवन जब ऊपर जाती है तो ऊपर जाना ये शुभ संकेत है, क्योंकि ऊपर जाने पर तापमान कम होगा, पवन के अंदर जो आर्द्रता है वो ठंडी होगी, ठंडी होने पर मेघ का निर्माण, मेघ का निर्माण होने पर वर्षा, यानी कि ऊपर जाती हुई वर्षा जो है वो क्या दर्शाती है, वो दर्शाती है वर्षा की स्थिति। इसी के साथ एसोसिएटेड पार्ट याद रखिए कि ऊपर जाती हुई हवा वर्षा कराएगी, और वर्षा को हम अंग्रेजी में अनस्टेबल कंडीशन कहते हैं, और ये साइक्लोनिक कंडीशन है, ठीक, मतलब ये चक्रवाती स्थिति को दर्शाता है। प्रतिचक्रवाती स्थिति क्या होती है, एंटी साइक्लोनिक कंडीशन क्या होती है, जब हवा नीचे आए, हवा नीचे आना यह दर्शाता है कि नीचे की सतह ठंडी है, यानी कि anti cyclonic conditions are indicator of winters, यानी कि प्रतिचक्रवाती स्थितियां शीत ऋतु को दर्शाती हैं। शीत ऋतु में जो हवा है वो चूंकि नीचे आ रही है, ठंडी है, इसके अंदर की नमी जो है वो आर्द्रता जो है वो जलवाष्प बनकर और नमी बनकर बैठ चुकी है ओस के रूप में, अर्थात हवा ड्राई होगी, ड्राई हवा है। और याद रखिए हवा नीचे आ रही है और नीचे आने पर तापमान सामान्यतः बढ़ता है, इस कारण ना ही संघनन होगा, ना ही मेघों का निर्माण होगा, ना ही वर्षा होगी, अर्थात winters are dry, summers are wet, winters are called as anticyclonic, summers are called as cyclonic. अगर मैं इसे फिर से रिपीट करूं तो याद रखिए चक्रवाती स्थिति को दर्शाता है कब, चक्रवाती स्थिति कब होती है, जब गर्मी होती है और इस समय वर्षा होती है, इसलिए यह आर्द्र मौसम है। ठंडी की स्थिति में हवा का जो है वायु का अधोमुखी जो है वो मूव होगा और इस स्थिति में वर्षा नहीं होगी, और वर्षा नहीं होगी तो एरिया जो है वो ड्राई कहलाता है, शुष्क कहलाता है। और इसी डायमेंशन से कंसेप्ट, ये कंसेप्ट हुआ। अब अप्लाइड पार्ट सुनिए, इसी कंसेप्ट से कि विश्व के कुछ सबसे जो है आप कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग कोल्ड वाटर करंट में से एक है हम्बोल्ट करंट। और हम्बोल्ट करंट के लिए याद रखिएगा कि ये जहां बनता है उसके सामने विश्व के सबसे जो है वो ड्राई मरुस्थल्स में से एक है, सबसे आप कह सकते हैं।
सूखे मरुस्थल में से एक है आटाकामा का मरुस्थल। और अब अप्लाइड पार्ट सुन लीजिए, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के कारण जो है वो आटाकामा मरुस्थल में जहां बीते 25 सालों में हुई थी लगभग लगभग 5-10 सेंटीमीटर बारिश, आप पाएंगे कि ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज ने जो हम्बोल्ट करंट है उसे वीक कर दिया, जिसे कहीं ना कहीं हम लानीना के नाम से भी जानते हैं। लानीना क्या है? लानीना एक ऐसी कंडीशन है जहां पेरू के तट के समीप का जल जो है वो थोड़ा गर्म हो जाता है। फाइन, आप समझिएगा इस कारण, अब इसका कोई रीजन हमें बिल्कुल नहीं पता, लेकिन हमें यह बेहतर तरीके से पता है कि ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज जो है वो डिसबैलेंस कंडीशंस क्रिएट करती है और आप पाएंगे पेरू के जल का तापमान बढ़ा, जिससे जो है आटाकामा मरुस्थल के क्षेत्र में जो है वो क्या आ गई, बाढ़ आ गई। फाइन, तो इसको समझिएगा कि इस क्षेत्र में जो है बाढ़ की समस्या यहीं से गुजरती है हमारी मकर रेखा। तो एक ये डायमेंशन याद रखिएगा। इसके अलावा पराग्वे याद रखिए, पराग्वे और उरुग्वे ये दो ऐसे देश हैं, उरुग्वे से गुजर नहीं रही, कंफ्यूज नहीं होइएगा, यहां से गुजर नहीं रही है, लेकिन पराग्वे और उरुग्वे ये दो ऐसे देश हैं किसके, आप कह सकते हैं पराग्वे तो खैर लैंडलॉक नेशन है, कहाँ का, तो ये है बेसिकली दक्षिण अमेरिका का। दक्षिण अमेरिका में दो लैंडलॉक नेशन है, याद रखिएगा, एक पराग्वे है और एक और देश है बोलीविया, वो क्लियर। इसके अलावा ये गुजरती है ब्राजील से, याद रखें कि ब्राजील जो है वो दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है, सभी दक्षिण अमेरिकी देशों के साथ सीमा बनाता है, एक के साथ नहीं बनाता, विच इज चिले. साथ ही ब्राजील के एरिया के लिए याद रखें कि यहाँ का एक प्लेस है जो दक्षिणी गोलार्ध का जो है वो सबसे बड़ा शहर है। मैंने इसे जो है world_mapping की सीरीज में आपसे डिस्कस भी करा था, देखते हैं कितने बच्चों को याद है। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा शहर कौन सा है जो ब्राजील में आता है। फाइन, चलिए इसके अलावा आपको दिखाई देगा ये नामीबिया से गुजरती है, बोत्सवाना से गुजरती है और साउथ अफ्रीका से गुजरती है। क्लियर है। साथ ही ये मोजाम्बिक से भी गुजरेगी और ये मेडागास्कर से भी होकर गुजरेगी। ऑस्ट्रेलिया बाय डिफॉल्ट आपको पता है, ये इतने देशों से जो है वो होकर गुजरती है। क्लियर है। अब ये ध्यान दीजिए कि, और हाँ मैं स्पष्ट कर दूं भाई, आटाकामा के मरुस्थल से गुजरती है, इसका मतलब सेंटर से नहीं गुजरती, इसके विस्तार से आप नीचे आएंगे तो एग्जैक्टली बीच से आटाकामा के नहीं गुजरती है। मैं स्पष्ट कर दूं, नीचे आटाकामा के एक विस्तार के रूप में प्लेसेस जाने जाते हैं, वहां से गुजरती है। क्लियर है। तो इसके अलावा याद रखें कि ये जो देश हैं इनकी इंफॉर्मेशन आपके लिए क्रूशियल है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही आइए अब हम भूमध्य रेखा के बारे में देखते हैं। पहली चीज तो भूमध्य रेखा के लिए याद रखिए कि ये अर्थ का बिल्कुल सेंट्रल वाला पार्ट है, ठीक। अब यहां कुछ कंसेप्चुअल पार्ट सुनिए, फिर हम फैक्चुअल पर आते हैं। याद रखना बच्चे कि ये आपको दिखाई देगी, ये है पृथ्वी, पृथ्वी के सेंटर पे दिखाई देगी भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा पर तापमान ज्यादा होता है।
हमें ऐसा लगेगा। पर यहां याद रखना कि तापमान तो ज्यादा था, लेकिन तापमान ज्यादा होने के कारण इस स्थान पर जो है वो नमी भी बढ़ गई, और जब नमी बढ़ गई तो नमी जो है अंततः रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होती है? वर्षा के लिए। और वर्षा जो है वो एंड ऑफ द डे क्या कर देगी? तापमान को हल्का सा कम कर देगी। तो भूमध्य रेखा पर विश्व का सर्वाधिक तापमान नहीं देखने को मिलेगा। आपको कहां देखने को मिलेगा? तो इसके थोड़ा सा ऊपर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एक चीज ये याद रखिएगा, भूमध्य रेखा वाला वो क्षेत्र होता है जहां पर वर्षा अधिक होती है, और इसीलिए आप पाएंगे कि यहां पर जो है वो सघन वन देखने को मिलते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज, जो भूमध्य रेखा है, ये भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, पृथ्वी के महाद्वीपों को नहीं। महाद्वीपों का अधिकांश विस्तार इसके ऊपर है, पृथ्वी को दो भाग में विभाजित करती है, ये परफेक्ट है, क्लियर। अब देखिए यहां ध्यान देने योग्य है कि भूमध्य रेखा जो है वो 11 देशों से होकर गुजरती है। इसमें इन 11 देशों में याद रखें कि सबसे पहले जो है आपको ब्राजील याद रखना है। ब्राजील में एक प्लेस है, एक मॉन्यूमेंट है जिसे कहा जाता है मॉर्को जोन या फिर मॉर्को जीरो एरिया। ये एक मॉन्यूमेंट है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके अलावा ये कोलंबिया से गुजरती है, और यहां ध्यान दीजिएगा कोलंबिया में एक बात याद रखें कि लगभग लगभग दो से ढाई किलोमीटर ये दूर है किससे? कोलंबिया और पेरू की बॉर्डर से। तो कभी अगर डायमेंशन बनता है तो वहां ये आपके काम का है, फाइन। तो कोलंबिया और पेरू की बॉर्डर्स के पास से ये गुजरती है, इसे थोड़ा सा याद रखें। इसके अलावा ये इक्वाडोर से गुजरती है। अब यहां समझिएगा, इक्वाडोर में द्वीप है जहां से ये होकर गुजरेगी। कौन सा द्वीप है? गैलापागोस। अब मैं गैलापागोस द्वीप के लिए बहुत सारी चीजें आपको बता चुका हूं। जो गैलापागोस द्वीप है, ये द्वीप दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी भाग में आता है, फाइन। आप अगर याद करने का प्रयास करेंगे तो मैंने बहुत डिटेल में आपको समझाया था कुछ इस तरीके से, और शायद आप लोगों को याद भी होगा। जस्ट अ सेकेंड, ये इस तरीके से आपको जो है वो दक्षिण अमेरिका दिखाई देगा, और आप पाएंगे इस दक्षिण अमेरिका में जो है इस स्थान पर यहां आपको जो है वो गैलापागोस द्वीप दिखते हैं। समझिए कि गैलापागोस द्वीप जो है वो पश्चिमी भाग में आते हैं, और इस तरीके से यहां आपको अमेजन नदी दिखाई देगी। अमेजन नदी को जो है वो उसके प्रवाह की विपरीत दिशा से पार करने वाले एक व्यक्ति में से एक थे हम्बोल्ट। इसके अलावा हम्बोल्ट के लिए मैंने बताया था कि ये वो पहले कुछ व्यक्तियों में से एक थे। मैंने पूरी एक जर्नी आप लोगों को समझाई थी। शायद आप लोगों ने अगर जो हमारा सीरीज थी, जो हमारा मैराथन थी फिजिकल ज्योग्राफी की, उसमें मैंने डिटेल में समझाया था कि महाद्वीपों का ड्रिफ्ट ये UPSC के बहुत कॉमन क्वेश्चंस में से एक है। UPSC क्वेश्चन रिपीट नहीं करती, बट टॉपिक तो कितने बार रिपीट करती है। आप जरा एक बार गूगल कर कर देखिएगा, आपको दिखाई देगा कि महाद्वीपों के विस्थापन से संबंधित चार सिद्धांत हैं।
ठीक है। इसमें सबसे पहले जो है वो संवहनी धारा का सिद्धांत होता है। इसके अलावा जो है सी फ्लोर सेपरेशन अर्थात सागर नीतल प्रसरण का सिद्धांत होता है, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट अर्थात महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत होता है, और फिर सबसे इंपॉर्टेंट प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी या प्लेट विवर्तनीकरण का सिद्धांत होता है। ये चारों सिद्धांत से संबंधित प्रश्न एन नंबर ऑफ टाइम्स आए हैं। एक तो आपको इन्हें अच्छे से पढ़ना चाहिए। दूसरी चीज है कि इससे संबंधित प्रश्न के उत्तर जो है सामान्यतः सभी विद्यार्थियों से बनते हैं, क्योंकि इसकी तैयारी बेहतर तरीके से कराई जाती है। अब जब तैयारी कराई ही जाती है तो आपको कब एक्स्ट्रा मार्क्स देगा, तो इसके लिए मैंने आपको अपने मैराथन वाली क्लास में एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया था। ऐसे एन नंबर ऑफ तरीके होते हैं आंसर्स को इंप्रूव करने के, आपके डेटा को एनरिच करने के। इसमें मैंने आपको बताया था कि जो एच एम एस चैलेंजर है इसकी यात्रा हो या फिर इसके पहले एक पूरी जर्नी थी, मैंने इस चीज को कैसे कनेक्ट करा था, आप ध्यान करेंगे तो आपको याद आएगा कि हमने जो है वो सबसे पहले निकाला था एज ऑफ डिस्कवरी, और इस बात को स्टार्ट करा था इंडिया से। फाइन, इंडिया रिच रहा तो इंडिया के आन, इंडिया में आने की चाहत रही। जब इंडिया में आने की चाहत रही तो उस समय पैरेलली जो है वो एज ऑफ डिस्कवरी निकली कहाँ, यूरोप में। और यूरोप में जब ये एज ऑफ डिस्कवरी आई तो 1492 के आसपास जो है वो निकला कोलंबस। 1497 के आसपास जो है वो दूसरे फिर जो है वो जर्नीज निकली जिसमें मैगलन आया। मैगलन तो काफी बाद में आया था, 1497 में जो है वो अमेरिको वेस्पुची निकला और इन्होंने डिस्कवर करा नॉर्थ अमेरिका। इसके पश्चात 1515 के आसपास जो है वो मैगलन निकला जिसने विश्व का चक्कर लगाया, और साथ ही यहाँ से जो है एक जर्नी स्टार्ट हुई पूरे वर्ल्ड में जहाँ नई नई डिस्कवरीज हुई। और उसी क्रम में आपको दिखाई देगा कि 1501 से 1545 के बीच में हम्बोल्ट नामक एक ज्योग्राफर थे, इन्होंने अपने बुक्स में ये समझाया कि वास्तविकता में ये जो द्वीप हैं सारे ये और जो महाद्वीप हैं ये एक जैसे सिमेट्रिक दिखाई देते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है एक जर्नी जहाँ भाई साहब ने, मतलब हमारे जो हम्बोल्ट हैं, इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया। इसके बाद 1573 से 1576 के बीच में आप पाएंगे कि ये एच एम एस चैलेंजर की एक यात्रा रही। एच एम एस चैलेंजर की यात्रा के पश्चात जो है वो एक एक करके अदर अदर डायमेंशंस निकलते गए। इसी एच एम एस चैलेंजर की यात्रा के कारण आप पाएंगे कि पृथ्वी पर जो है वो ओशनोग्राफी का एक नया आयाम ऐड होना स्टार्ट हुआ। अब यहां से लेकर फिर चलते हुए आएंगे तो आगे आपको बहुत सारी चीजें और ऐड होती हुई दिखाई देंगी। तो ये जो पूरी जर्नी है इसे आपको याद रखना चाहिए। अब इसके साथ ये याद रखिए कि हम गैलापागोस द्वीप को किस परिप्रेक्ष्य में देख रहे हैं, हम भूमध्य रेखा के परिप्रेक्ष्य में देख रहे हैं। याद रखें कि इक्वाडोर के पास इन गैलापागोस द्वीपों का ये एक कंट्रीब्यूशन है कि यहीं पर Charles Darwin, which was actually student of Humboldt, इन्होंने जो है वो मानवों के उद्विकास की जो थ्योरी है उसे लिखा था, यहाँ रहने वाले टर्टल, बर्ड्स और स्पीशीज का अध्ययन करके ये सिद्धांत दिया गया था।
फाइन। और यहाँ मैं बता दूं, गैलापागोस द्वीप में जो है आपको पेंगुइन्स तक मिलेंगे। और ये कौन सा एरिया है, समझिए इस चीज को। हम जब पेंगुइन इमेजिन करते हैं तो परमाफ्रॉस्ट के एरिया में इमेजिन करते हैं। परमाफ्रॉस्ट का मतलब क्या है? परमाफ्रॉस्ट का मतलब है ऐसा एरिया जो पूरी तरह से हिमाच्छादित हो। उस एरिया में पेंगुइन्स, जी हाँ, पेंगुइन्स इस एरिया में मिलते हैं। फाइन। मैंने पेंगुइन वाले चैप्टर में समझाया है कि पेंगुइन्स की जो है प्रजातियां बहुत सारी हैं, लगभग सत्रह प्रजातियां हैं, और इनमें से सबसे बड़ा होता है जिसे कहा जाता है एम्परर पेंगुइन, और सबसे छोटा है जिसे जो कहा जाता है ब्लू पेंगुइन। फाइन। गैलापागोस द्वीप में रहने वाले पेंगुइन्स के लिए याद रखिएगा, ये भी एक पेंगुइन है जो छोटे आकार के होते हैं वैसे। फाइन। तो ये एक डायमेंशन याद रखें। इसके पश्चात जो भूमध्य रेखा है ये होकर गुजरती है इंडोनेशिया से। अब ध्यान दीजिएगा, इंडोनेशिया से गुजरती है, ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि भूमध्य रेखा एशिया के और फर्दर किसी नेशन से नहीं गुजरती। फाइन। यानी कि जो इंडोनेशिया है ये एशिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां से भूमध्य रेखा गुजरती है, पहला डायमेंशन। और दूसरा डायमेंशन याद रखिएगा कि जो इंडोनेशिया है इसके सबसे लंबे भाग से गुजरती है, यानी कि जो भूमध्य रेखा है ये अपना सबसे लंबा रास्ता जो है वो इंडोनेशिया में ही प्ले करती है। ये एक डायमेंशन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। साथ ही ये सोमालिया, केन्या, और केन्या में याद रखिएगा एक माउंट केन्या है। फाइन। यहाँ माउंट केन्या है, यहाँ के पास से गुजरती, एग्जैक्टली माउंट केन्या से नहीं गुजरती, माउंट केन्या के पास से गुजरती है। साथ ही आपको युगांडा दिखाई देगा। और इसके अलावा याद रखें, एक है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और दूसरा है सिर्फ कॉन्गो, यहां से गुजरती है, और साओ टोम नामक देश से गुजरती है, यह अफ्रीकन देश है। फाइन। काम की चीज याद रखें कि जो लेक विक्टोरिया है, फाइन, मैं इसकी पूरी मैपिंग करा चुका हूं, याद रखिएगा। जो लेक विक्टोरिया है, अगर इसके लिए मैं आपको डायमेंशन समझाऊं तो ये कुछ इस प्रकार से आपको जो है वो दिखाई देगी, और ये लेक विक्टोरिया के ऊपर से आपको दिखाई देगा भूमध्य रेखा गुजरती है। इसी लेक विक्टोरिया को तीन देश सराउंड करते हैं, केन्या, युगांडा और तंजानिया। यहां से जो है एक नदी निकलती है, इस नदी को कहा जाता है श्वेत नाइल, व्हाइट नाइल। फिर यहां से एक नदी आती है जिसे कहा जाता है ब्लू नाइल। श्वेत नाइल और ब्लू नाइल मिलने के पश्चात ये इथोपिया के पठार से आती है, फिर ये कहलाती है नाइल, और फिर नाइल जो है वो इजिप्ट में जाकर अपना डेल्टा बनाती है। फाइन। तो ये पूरी डायमेंशन है, ये आपको पता होना आवश्यक है। तो लेक विक्टोरिया से गुजरती है भूमध्य रेखा, और लेक विक्टोरिया जो है वो सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है विश्व की, आफ्टर सुपीरियर।
क्लियर? तो ये डायमेंशन आपको पता होना चाहिए। साथ ही अब इन कुछ डायमेंशंस पर फोकस करिए। याद रखें कि तीन ऐसे देश हैं जिनका मुख्यतः विस्तार आपको कहां देखने को मिलता है। मेनली इनका जो एरिया है ये उत्तरी गोलार्ध में आता है, ये यूरोपियन देश है, ठीक। इसमें फ्रांस आता है, इसमें नॉर्वे आता है और इसमें जो है वो यूनाइटेड किंगडम आता है। लेकिन इनकी कुछ टेरिटरीज हैं, इनके कुछ क्षेत्र हैं जो आपको देखने को वास्तविकता में भी कहां मिलेंगे, ये दक्षिणी गोलार्ध में भी मिलेंगे। और ये आपको याद रखना है। इसमें बहुत सारे उदाहरण ब्रिटेन के हैं, बहुत सारे उदाहरण जो है वो फ्रांस के हैं, लेकिन यहाँ काम का है कि नॉर्वे के भी हैं, ठीक है। फ्रांस का कुछ द्वीप हैं जैसे रीयूनियन आइलैंड्स हैं, आपको हिंद महासागर में दिखाई देंगे। यूनाइटेड किंगडम के जो है फॉकलैंड द्वीप है, ये आपको दक्षिणी गोलार्ध में दिखाई देगा। ये फॉकलैंड जो है अर्जेंटीना और यूनाइटेड किंगडम के बीच में डिस्प्यूटेड टेरिटरी में आता है। जो रीयूनियन आइलैंड है ये फ्रांस की कॉलोनी है, आज भी इन पर जो है फ्रांस का आधिपत्य है। ये हॉटस्पॉट का एरिया है जिसके ऊपर से कभी हमारा प्रायद्वीपीय भारत होकर गुजरा था और उसी गुजरने के कारण जो है दक्कन के पठार का निर्माण हुआ था। ये चीज़ें मैं पहले भी क्लियर कर चुका हूँ मैराथन वाले पार्ट में। डिटेल में कभी अगर हमारी चर्चा होती है तो फिर इस पर हम जो है डिटेल में और डिस्कशन करेंगे कि रीयूनियन हॉटस्पॉट का और क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है। फाइन। और साथ ही नॉर्वे, अब ये नॉर्वे जो है वो आने वाले समय में करंट में ज़रूर रहेगा, इस चीज़ को याद रखिए कि नॉर्वे जो है वो अभी नॉर्वे की कैपिटल विच इज ओस्लो, ये एक पोर्ट है। सेकंड डायमेंशन याद रखिएगा कि ये जो है उत्तरी सागर में आने वाला एक बंदरगाह स्थान है। नॉर्वे, स्वीडन, स्वीडन की कैपिटल जो है वो स्टॉकहोम्स है, ये बाल्टिक सागर में आती है। फिर फिनलैंड, इसकी कैपिटल जो है हेलेंस्की है, जो कि गल्फ ऑफ फिनलैंड में आती है। ये तीनों ही देश नॉर्डिक नेशन या स्कैंडिनेवियन देश की देशों की कैटेगरी में आते हैं। स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप में इनका विस्तार है। ये सारी चीजें मैं प्रीवियस वीडियो में भी आपको डिटेल में समझा चुका हूं, अगर आपने ना देखा हो तो बेहतर तरीके से उसे देख लें। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट रही होगी, आपके लिए वैल्यूफुल रही होगी। तो आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि संभव हो तो थोड़ा इसे जो है वो शेयर करें, ताकि हमारा रीच जो है वो आप तक बेहतर तरीके से पहुंच सके। इसी प्रकार से अगर आप किसी और टॉपिक पर भी वीडियो चाहते हैं, मैं फिर से कह दूं, आप जो है इसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, जिससे हम आप तक वो टॉपिक भी डिलीवर कर पाएँ। चलिए मिलते हैं इसी प्रकार से किसी नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.